तो हेलो फ्रेंड्स, आ गया मैं एक और नई वीडियो के साथ। तो यहाँ पे इस टाइम पे आप मेरा स्कोर देख सकते हो 25,190 हो चुका है और मेरा करंट रैंकिंग इस टाइम पे 65 का यार। यहाँ पे एक दिन मेरा आईडी ब्लैक लिस्ट हो गया था, जिसके कारण मैं टॉप 60 से नीचे गिर चुका था, लेकिन चलो ठीक है, अभी वापस से पुश करेंगे। और यहाँ पे रीजन विंस पे तो मैं अभी टॉप 1 पे चल रहा हूँ, देख सकते हो, और काफ़ी ज़्यादा मैंने गैप भी बना लिया है टॉप 2 से। तो इस टाइम पे मैं आपको अपना प्रोफाइल भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हो मैं बस सोलो ही खेला हूँ, एक भी मैच डुओ या फिर स्क्वाड नहीं खेला हूँ। यहाँ पे आप लोग देख ही सकते हो। और ये मेरा केडी भी 11 का हो चुका है, मतलब सोलो का केडी 11 का है, तो थोड़ा ठीक ठाक केडी है मान सकते हो, उतना ज़्यादा भी नहीं है लेकिन उतना कम भी नहीं है, मीडियम केडी है मान सकते हो। तो फिर चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फाइनली यार मैच जो है स्टार्ट हो चुका है, यहाँ पे आप लोग देख ही सकते हो। तो आज की इस वाले वीडियो में हम बस गेम पे फोकस करेंगे, ज़्यादा कुछ इधर उधर की बात नहीं करेंगे। कल वाले वीडियो में मैंने कुछ ज़्यादा ही बोल दिया था यार, तो उसके लिए सॉरी। तो हाँ, एक चीज़ मेरे को काफ़ी ज़्यादा कमेंट देखने को मिलता है कि आप कितने घंटे खेलते हो, कितने टाइम सोते हो, कितने टाइम वीडियो बनाते हो, ये सब बहुत ज़्यादा कमेंट आता है। तो अगर ये वाला वीडियो ना, ये वाले वीडियो में आप लोग अगर 5000 लाइक या फिर 500 कमेंट आते हैं, दोनों में से एक टारगेट को हम मतलब ट्राई करेंगे कि पूरा हो जाए, तो फिर अगले वाले वीडियो में मैं अपना डेली रूटीन जो है वो बता दूंगा आपको, मतलब डे टू डे लाइफ अपना मैं शेयर करूंगा आपसे और डेली रूटीन बताऊंगा कि मैं किस टाइम सोता हूँ, किस टाइम गेम खेलता हूँ, कितने घंटे गेम थे खेलता हूँ, कितने टाइम वीडियो बनाता हूँ, ये सब आपको ए टू जेड आपको मैं बता बताने वाला हूँ। तो ये वाले वीडियो में जितना ज़्यादा हो सके उतना कमेंट करने का ट्राई करो। टारगेट रखते हैं 500 कमेंट या फिर 5000 लाइक का, तो जल्दी से कंप्लीट करा दो। मैं खुद एक्साइटेड हूँ ये सब बताने के लिए, मेरे को अच्छा लगेगा, मतलब आप लोग जानोगे तो जानना चाहिए यार आप लोगों को भी। तो फिर चलो ठीक है, अभी गेम पे ध्यान देते हैं। आप लोग देखता हूँ कितना जल्दी कंप्लीट करते हो टारगेट को। और हाँ, आपको मैं ज़रूरी नहीं है मैं जो अभी बताया हूँ वही चीज़ बताऊँगा, उससे मतलब और भी मैं मतलब थोड़ा सा सोच सोच के और कुछ बता दूंगा जो छूट रहा होगा, या फिर आप लोग भी मेरे को कमेंट करके पूछ सकते हो कि ये ये चीज़ बताना करके, तो वो चीज़ मैं अपने वीडियो में नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा। पहले तो आप लोग टारगेट कंप्लीट कराते हो कि नहीं वो देखने वाली बात रहेगी। अब मैं कमेंट करने के लिए बोल तो रहा हूँ, पूछने के लिए, तो ये क्यूएनए वीडियो मत बना देना भाई, मेरे डेली रूटीन से रिलेटेड ही कुछ पूछना, उसी का मैं आंसर दूंगा, बाकी किसी का नहीं दूंगा, ठीक है। मतलब डेली रूटीन के रिलेटेड कुछ पूछोगे तो उसी का मैं आंसर देने वाला हूँ। और क्यूएनए तो ऑलरेडी मैंने अभी अभी डाला है, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो जाके ज़रूर से देख लेना। तो अभी गेम पे फोकस करते हैं। अभी इस वाले गेम में मैं सोचा हूँ ज़्यादा इधर उधर की बातें नहीं करूँगा। तो फिलहाल मेरा एक किल हो चुका है इस टाइम पे, मैं ब्लू जोन में उतरा हूँ। और ये जो रिवाइवल सिस्टम है ना भाई, इससे अच्छा मेरे को पहले वाला लगता था यार। किसको किसको पहले वाला रिवाइवल अच्छा लगता था या फिर यही वाला अच्छा है, ये चीज़ मेरे को ज़रूर से चलो कमेंट करके बताना, क्योंकि इसमें एक ही मिनट का टाइम मिलता है यार, एक मिनट दस सेकेंड बीस सेकेंड के आसपास।
लेकिन पिछले वाले जो अभी अभी इवेंट चल रहा था उसमें रिवाइव होने का चार मिनट तक चांस था भाई, तो खुल के मैं फाइट करता था एकदम से और चार मिनट के अंदर अंदर थोड़ा बहुत किल निकालने का मैं ट्राई करता था और निकल भी जाता था, तो वो चीज़ काफ़ी अच्छा था। अब यहाँ पे मेरे को एक और बंदा देखने को मिल गया भाई जिसने मेरे को काफ़ी ज़्यादा डैमेज कर दिया यार, लेकिन जैसा तैसे ही करके इस वाले बंदे को मैंने फिनिश किया। एम टेन में बिल्कुल भी चीप नहीं लगा था, एक भी चीप नहीं लगा था यार। विदाउट चीप एम टेन थोड़ा सा ख़राब चलता है, थोड़ा नहीं बहुत ख़राब चलता है यार, क्योंकि इसका रेंज वगैरह पूरा पूरा माइनस हो जाता है, सब चीज़ ख़राब हो जाता है इसका। तो पहले तो मैंने इसमें चीप लगा लिया इस टाइम पर, तो इसी के साथ मेरे दो किल कंप्लीट हो चुके हैं। और अभी देखो यार रिवाइवल का ऑप्शन भी चला गया है, तो अपने को थोड़ा सा सेफ खेलना पड़ेगा इस टाइम पे। वैसे तो मैं स्टार्टिंग में थोड़ा ट्राई करता हूँ रश करके खेलने के लिए, इसलिए मैं ब्लू जोन में उतरता हूँ। ब्लू जोन में उतरने का मेरा सबसे खास मकसद यही रहता है कि मेरे पास अच्छा खासा लूट हो जाए करके। तो इधर के साइड पे मेरे को बंदा है ऐसा मेरे को लग तो रहा है, क्योंकि उधर के साइड पे फायर हो रहा था उस टाइम पे। तो यहाँ पे एक बंदा मेरे पे पी के ले रहा है, शायद ये स्नाइपर ही चला रहा था भाई बंदा। अच्छा हुआ उसका हेड कनेक्ट नहीं हुआ यार, नहीं तो यहाँ पे मैं मरने वाला था और मेरा माइनस लगने वाला था, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा बंदे अलाइव है। तो यहाँ पे मेरे को एक और बंदा देखने को मिल गया, तो इसको मैंने बहुत ज़्यादा डैमेज कर दिया इस टाइम पे। अब इस टाइम मैं सोच रहा था इस पर रश कर दूँ क्या करके, तो थोड़ा सा अभी रिस्क लेना भी सेफ़ नहीं है ऐसा सोच रहा था, लेकिन चलो उसको मैंने बहुत ज़्यादा डैमेज ही कर दिया है। जब तक वो हील करेगा तब तक उस पर मैं रश कर दूँगा, ऐसा सोच के मैं इधर थोड़ा सा आ गया, एंटी मटेरियल लॉन्चर मारूंगा करके। नहीं यार हैंड कैनन है भाई ये तो, तो हैंड कैनन मारूंगा करके इधर आया, इसको थोड़ा बहुत डैमेज दे दिया, लेकिन बंदे ने मेरे को कितना ज़्यादा डैमेज दे दिया भाई, क्या गन चला रहा था यार ऐसा ये। इसके हाथों तो मैं मरते मरते बचा भाई, चालीस पचास एच पी का ही मैं बचा हुआ था इस टाइम पे, मतलब बहुत ज़्यादा उसने मेरे को डैमेज कर दिया था। यहाँ पे ये बंदा आखिर गन क्या चला रहा था वो देखते हैं, तो ये तो मैग सेवन चला रहा था भाई। खैर वो अगर उसके पास भी एम टेन रहता तो शायद वो मेरे को फिनिश करने का दम रखता था मेरे ख्याल से, क्योंकि एम टेन मैग सेवन से ज़्यादा डैमेज करती। तो फिलहाल अभी मेरे चार किल कंप्लीट हो चुके, जोन भी इधर से जा चुका है, काफ़ी ज़्यादा दूर बना है। तो स्टार्टिंग का फर्स्ट जोन तो मैं हमेशा लूट ही कर देता हूँ, मैं काफ़ी ज़्यादा बार आपको बता चुका हूँ, इसलिए मैं के करेक्टर लगा कर खेलता हूँ। लेकिन अगर मैं फर्स्ट जोन हमेशा मतलब जोन के बाहर में रहता ना भाई, तो मैं के करेक्टर लगा कर नहीं खेलता, ये भी आपको बता दूँ। वुकोंग या फिर होमर, शायद होमर का यूज़ कर सकता है, या फिर वुकोंग मस्त करेक्टर है, वुकोंग का भी यूज़ कर सकता अगर मैं जोन के बाहर फंसता नहीं फर्स्ट जोन में। लूट हमेशा अच्छा खासा करता हूँ मैं, इसके कारण ही मैं हमेशा फर्स्ट जोन जोन के बाहर ही रह जाता हूँ, जिसके कारण मैं हमेशा के करेक्टर ही लगा कर खेलता हूँ एक्टिव में। तो यहाँ पे इस वाले बॉक्स को मैं अपग्रेड करने लगा, क्योंकि मेरे को इंजेक्शन चाहिए था और मेरे को वो चीज़ मिल भी गया भाई इंजेक्शन, वो तो अच्छा हुआ। तो हमेशा मैं ना टोकन बचा के रखता हूँ, क्योंकि ये वाला लूट बॉक्स, मतलब लूट बॉक्स बोल रहा हूँ यार, ये बॉक्सा को मतलब इसको क्या बॉक्स बोलते हैं यार मेरे को नहीं पता है, शायद आप लोग चलो कमेंट करके बताओ, मेरे को एग्जैक्ट पता नहीं है तो इसको क्या वाला बॉक्स बोलते हैं, मैं तो बक्सा ही बोलता हूँ इसको, खासकर इसका नाम जो भी हो। और हाँ चलो एक और टिप देता हूँ मैं, जो है वो जो यहाँ पे मेरा पिंग ट्रिपल नाइन चला गया यार अचानक से, अभी फिर से सही हो गया। हाँ तो मैं ये बोल रहा था कि वो जो ये ग्लू वाल वाला जो क्या बोलते हैं यार, ग्लू चिप आता है ना वेंडिंग मशीन में, वो कभी भी मैं परचेस नहीं करता। वेंडिंग मशीन से 400 टोकन से मिलता है यार, तो इससे अच्छा मैं ये वाला बक्सा खोलता हूँ जिसमें से इस आसानी से कभी कभी दो दो मतलब वो ग्लू चिप मिल जाता है यार। तो 200 टोकन से एक चिप मतलब मिल जाता है, तो वो सही है, तो इसलिए मैं टोकन बचा के रखता हूँ। इससे मैंने मतलब इससे बहुत ज़्यादा चिप मिल जाता है यार, तो वो हमेशा इससे मैं लेता हूँ। तो फिलहाल यहाँ पे मैंने देखते ही देखते और 3 किल निकाल ली है भाई। एम फोर्टी कितना ज़्यादा डैमेज करती है यार, मतलब ऊपर से मैं मारो लगा कर खेल रहा हूँ भाई, एम फोर्टी से बचना बहुत ज़्यादा डेडली गन है यार, मतलब बहुत ज़्यादा ओवर ओवर पावर गन है एम फोर्टी जो है वो। तो इसलिए मैं सोलो में तो मैं यही चलाता हूँ, मतलब जनरली सारा गन चलाता हूँ लगभग लगभग। अगर आपने मेरा कम्युनिटी पोस्ट देखा होगा तो आपको पता ही होगा मेरे पास कितना सारा वेपन ग्लोरी टाइटल है भाई, मतलब लगभग लगभग तो सभी सभी गन का तो नहीं, लेकिन बहुत सारे गन का है मेरे पास। हाँ लेकिन एम फोर्टी मेरा पर्सनल फेवरेट है भाई सोलो के अंदर। स्कार भी अच्छा लगता है, मतलब दोनों फिफ्टी फिफ्टी है मान के चलो। स्कार मैं अभी के टाइम पे इसलिए नहीं चला रहा हूँ क्योंकि एम फोर्टी में मैं क्या बोलते हैं वेपन ग्लोरी में इंडिया में टॉप वन पे हूँ, तो अपना वेपन ग्लोरी जो है बढ़ाने के चक्कर में एम फोर्टी चलाता हूँ, स्कार नहीं चलाता। नहीं तो स्कार भी मस्त गन है भाई, अच्छा खासा हेड लगता है उसमें तो। तो चलो ठीक है, ये भी एम फोर्टी से भी हेड लगता है, ये भी मेरे को काफ़ी अच्छा। एम फोर हेड नहीं पड़ेगा तो फिर बॉडी बॉडी से ही सामने वाले बंदे को रुला देती है भाई, इतना डैमेज करती है। अब ना बहुत से लोग ये कमेंट करते हैं कि एम फोर्टी में साइलेंसर लगा के मत चलाया करो, मजल लगा के चलाया करो, उससे मजल से मतलब साइलेंसर से एम फोर्टी का रेट ऑफ फायर कम होता है, प्लस डैमेज भी कम हो जाता है। तो ये बात भाई मेरे को भी पता है यार, लेकिन साइलेंसर के साथ एडवांटेज बहुत ज़्यादा मिलता है ना यार, इसलिए मैं साइलेंसर लगा के चलाता हूँ। और कई बंदे ये भी कमेंट करते हैं कि हर मैच में आपको साइलेंसर कहाँ से मिल जाता है, तो वो मेरे को ब्लू जोन से मिलता है, क्योंकि ब्लू जोन में साइलेंसर ईजिली अवेलेबल रहता है, तो वहाँ पर मिल ही जाता है हमेशा। साइलेंसर के साथ ना बहुत ही ज़्यादा एडवांटेज मिलता है यार, इसलिए मैं साइलेंसर लगा के ही चलाता हूँ। बाकी ठीक है, अपना अपना चॉइस है वो। मेरे को तो साइलेंसर अच्छा लगता है, अच्छा नहीं लगता लेकिन ठीक है, सेफ रहे, मतलब थोड़ा सा अपने को सेफ करता है साइलेंसर जो है वो, इसलिए मैं साइलेंसर लगा कर ही खेलता हूँ अगर मिल जाता है तो। यहाँ पे तो फिलहाल मेरे को एक बंदा देखने को मिला जिसको मैंने काफ़ी ज़्यादा डैमेज कर दिया था, एक हेड भी मारा था भाई, लेकिन ये बंदा चलो इसको तो मैंने डाउन कर दिया। गॉड फादर नाम है भाई बंदे का। तो जब तक ये बंदा उठेगा तब तक मैं इस पर रश करने का सोच तो रहा हूँ। मेरे को लास्ट जोन में रश तो नहीं करना चाहिए इस पर, लेकिन ठीक है मैं कर रहा हूँ, क्योंकि इधर के साइड पे कोई बंदा नहीं है तो थर्ड पार्टी होने का चांस थोड़ा सा कम है, जिसके कारण इस पर मैं रश करने का सोचा। तो ये तो बंदा भाई ये तत्सुइया लगा कर भगे जा रहा है यार, तो इसको इस टाइम पे भी मैंने काफ़ी ज़्यादा डैमेज कर दिया, लेकिन इसने भी मेरे को थोड़ा जा थोड़ा बहुत तो डैमेज कर ही दिया। इस टाइम पे बहुत ज़्यादा इसने मेरा हेल्थ खा लिया। अब यहाँ पे इसको मैंने फिनिश कर दिया। हेलमेट गया है भाई मेरा, देख सकते हो। वो तो अच्छा हुआ मेरे पास इंजेक्शन है, नहीं तो फिर यहाँ पे मेरा काम ख़त्म होने वाला था मेरे ख्याल से। भाई बंदे ने पूरा पूरा हेलमेट ही गायब कर दिया यार। इस टाइम पे मेरे पास हेलमेट ही नहीं है भाई, पता नहीं क्या गन चला रहा था, एम पी फोर्टी चला रहा था ऐसा मेरे को लगा तो थोड़ा सा। एम पी फोर्टी नहीं था भाई, एम पी फाइव थ्री था यार। उस टाइम पे मैंने देखा जब उसने मेरे को डाउन किया तो उस टाइम पे उसका नाम लिखा यार एम पी फाइव थ्री, तो वो, वो बंदा एम पी फाइव थ्री चला रहा था भाई, क्या हेड मार रहा था यार बंदा। चलो ठीक है, इस टाइम पे मेरे आठ किल कंप्लीट हो चुके हैं और अभी भी मेरे को छोड़कर तीन बंदे और बचे, जिनका लोकेशन तो मेरे को बिल्कुल भी नहीं पता है। एक बंदा नीचे के साइड पर लेफ्ट साइड है, इतना मेरे को पता है, क्योंकि वो बंदा मेरे को उस टाइम पे जब मैं डाउन था उस टाइम पे वो मेरे को फिनिश करने का ट्राई कर रहा था। बाकी इस टाइम पे दो बंदे कहाँ हैं मेरे को नहीं पता, तो इधर स्कैनर एक लगा देता हूँ। I think एक बंदा इधर राइट साइड में होना चाहिए जहाँ तक मेरे को लग रहा है, लेकिन ठीक है अगर नहीं होगा तो भी ठीक है। ड्रॉप के साइड पे बंदा हो सकता है, क्योंकि और कहाँ रहेगा भाई, और कोई बंदा ही नहीं है। इधर के साइड पे एक बंदा दिखा, चलो इसको मैंने बहुत ज़्यादा डैमेज कर दिया था। बाकी वो बंदा वाल लगा लिया और बंदा काफ़ी ज़्यादा दूर था भाई, उसके पास फोर का वेस्ट होगा यार, इसलिए इतना कम डैमेज दे रही थी। बाकी ये डैमेज भी काफ़ी ज़्यादा है भाई, इस टाइम पे बीस नहीं बीस बीस का ही डैमेज दे रही है, बीस तीस का, बीस का तेईस के आसपास, क्योंकि लॉन्ग रेंज काफ़ी ज़्यादा है। तो अभी होल्ड करते हैं भाई, एक बंदे को तो किसी ने मार दिया यार, दो ही बंदे और बचे हैं मेरे को छोड़कर। एक बंदा पक्का नीचे के साइड पे है वो तो मेरे को पता है, और एक बंदा ड्रॉप के पास है, मतलब दो बंदे हैं, दोनों का लोकेशन मेरे को पता है इस टाइम पे। इस टाइम पे मैं वाल लगा रहा था भाई, लेकिन मैंने सोचा बंदा फायर नहीं कर रहा है तो वाल क्यों लगाना, लेकिन बंदा बंदे ने फायर कर दिया, वाल तोड़ रहा है भाई बंदा। अब इस टाइम पे मैंने इसको फिर से बहुत ज़्यादा डैमेज कर दिया, लेकिन बंदा फिर से वाल लगा लिया भाई। थोड़ा सा और एक दो गोली एक दो गोली और उसको लगता ना तब बंदा ख़त्म ही हो जाता। तो मैं ट्राई करूँगा नीचे वाले, नीचे वाला बंदा कहाँ गया भाई, शायद तक नीचे वाले बंदे को ही किसी ने मारा ऐसा मेरे को लगता है। मेरे को अभी तक ये लग रहा था कि नीचे वाला बंदा अभी तक बचा हुआ है, लेकिन नहीं भाई, इसी को मतलब मारा है किसी बंदे ने। तो इन दोनों का भी फाइट होने वाला है, मतलब दो बंदे बचे मेरे को छोड़कर, दोनों बंदे इधर ही होना चाहिए, क्योंकि मेरे साइड से मेरे साइड तो कोई बंदा ही नहीं, ये बंदा पेक है, मतलब इसको सामने की तरफ से पड़ रहा है। तो इधर के साइड पे एक बंदा खड़ा है, चलो इसको काफ़ी आसानी से मैंने हेड मार दिया। अब इतने में ये बंदा मेरे को कितना ज़्यादा डैमेज कर दिया भाई, ये कौन सा गन चला रहा है यार। तो चलो ठीक है, कोई सा भी गन चला रहा होगा, अपने को क्या है, अपने को इसको मारना है कैसे भी करके। लेकिन बंदा कितना ज़्यादा डैमेज दे रहा है भाई। चलो अपने आप को पैक कर लेता हूँ, पैक करके हील करता हूँ पहले तो, क्योंकि बंदे ने मेरा हेल्थ आधा कर दिया है भाई, तो हील करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो एक सुपर मेडिकेट लगाते हैं, देन अपना हेल्थ कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद इस वाले बंदे को मारेंगे। तो यहाँ पे मैंने तो हिल तो कर लिया, ग्लू मेल्टर से मेरे को वाल तोड़ना है। बंदा नेड़ कर रहा है भाई, लेकिन ऐसे एकदम शॉर्ट रेंज में वाल के अंदर मतलब नेड़ लाना बहुत मुश्किल है भाई, बहुत मुश्किल, कभी कभी आ भी जाता है। तो चलो इसको भी मारते। बंदा शॉर्ट गन चला रहा था, राइस स्टार नाम था भाई इसका। तो इसी के साथ ये वाला मैच मेरे को भैया तो मिल चुका था। किल आई थिंक मेरा नौ किल है जहाँ तक मेरे को लग रहा है। चलो ठीक है, लास्ट में पता तो चल ही जाएगा। यहाँ पे मेरे को कितने का प्लस मिलता है, ट्वेंटी नाइन का प्लस मिलता है इस वाले मैच में मेरे को। तो इसमें मेरा दस किल था भाई, नौ किल बोल दिया था। तो फिर यही था आज का वीडियो। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो आपको दिल से धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।